अगर आपको भी इंस्टोल करना है OnePlus का Launcher, OnePlus का Recent और OnePlus के सभी अप्लिकेशन तो वीडियो को लास्ट तक जरूर बोच करें और यहां पर आपको बता देते हैं कि यह जो है आप किसी भी डिवाइस में इसको इंस्टोल कर सकते हो मैथड मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से करना है और यहां पर एंडोइट 10 एंडोइट 9 पर टेस्ट कहा है एंडोइट 10 एंडोइट 11 पर टेस्ट कहां और 9 पर टेस्ट नहीं कहा हैं आप सभी पर जो है कर पाऊगे और करना कैसे है उसके बारे में हम यहां पर बात करेंगे और क्या कुछ देखने को मिलता है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर वाच करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को प्र मिइब के पूर्ट यहां पे आप सबसे पहले बॉल पेपर कर चैसे कि मिलता तो हम अगर को सेट करते हैं तो इस में क्या दिक्कत आती है कि मिई में सिरु शिआए बिक्कत हां होता है आपके क्या बडेक सकते का अपके लोग स्क्रिन पर आपके लौक स्क्रीन थेए नहीं तो हम इसे जो है यहां पर record कर लेते हैं एक से 2 सेकंड का जदाधा भी करना चाहिए तो कर सकते हूँ और उसके बाद अपनी गैलरी में जा करके simply इसे जो है हमें set कर देना बोल पेपर पे अपने तो set video बोल पेपर पे हम जो है यहां पर क्लिक करके apply कर देते हैं तो set बहुत पर करना है ताकि lock screen और आपके home screen दोनों जगई apply हो जाए तो आपको दिखा देता है यह जो है हमारा यहाँ पर apply हो चुका है दोनों जगई apply हो गया अब इसके बाद आपको यहाँ पर अपना आपको बीजट वाले देखने को मिल जाते तो आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे नोट को भी दिया गया है इस तरीके से आपको विजट्स वाले ही देखने को मिलेंगे और इसके settings में चलते हैं तो यहाँ पर जो हो इसका home screen settings है यहाँ पर आपको मिल जाता यह कुछ setting कर सकते हो आइकन पैक आपको एक मिल जाता और चाहो तो आप स्टोर पर जाके और भी डाउनलोड करके सेट कर सकते हो नीचे होम स्क्रीन लियाउट दिया गया यहां पर जो कि यह कुछ सटेंग्स आपको मिल जाती है कि कितना ग्रेट रखना है हाइड एप हो नेम हो गए सार सब्सक्राइब करने के लिए तो जो करने के लिए करने के लिए तो जो की काफी अच्छा फीचर है काफी लोगों को पसंद भी है तो यहां पे अगर कस्टमरों पे आप अपलाई करते हो तो रीसेंट भी आपको मिल जाएगा बागे सारे फीचर तो आपको मियू आई है अदर डिवाइस पर देखने को मिलेंगे और आप देख सकतो तो कैल्कुलेटर मिल जाता है यहां पर कैलेंडर है तो यह सब कैसे करना आगे मैं आपको जरूर बताऊंगा और यहां पर आपको क्लॉग भी मिल जाता है और साथ साथ यहां पर हमारा जो गैलरी है ओ भी आपको वन प्लस कहीं देखने को मिलेगा यहां पर तो काफी सारे options आपको यहां पर मिल जाएंगे और नीचे आपको यहां पर वेदर भी है और साथ साथ हमारा OnePlus का जो की Health application होता है वह भी आपको यहां पर मिल जाता है बस OnePlus की जो अकाउंट होता है वो लोगीन करना पड़ेगा यहां पर आपको मिल जाता है आपको बिल्कुल OnePlus के काफी सारे अप्लिकेशन आपको मिल जाता है अगर कैमरा भी आप करना चाहते हो तो कैमरा बाहर से आप कर सकते हो अगर चाहिए तो मेरे टेल्ग्राम पर जोन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से जिसमें अप एडिट कर सकते हो और सा थयते हाँ यहां पर आपको मिल जाता है तो यहां पे अपको मिल जाता है जो की काफी अच्छा यहां पर तो आप अगर चाहो तीह यहां पर सभी आइकन के जो है पिक्चर आराम से चेंज कर पाऊगे आइकन स्टाइल और अब बात करते हैं इस्टोलेशन के बारे में यह दो फाइल है आपको डाउनलोड करके रख लेना है दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी और इसको अपलाई करने के लिए आपको रूट की जरूरत पड़ेगी पर धाउनल परे यहाँ आपको यहाँ पे रूट करना पड़ेगा तब हीं आप इ variability कर पाएंगे तो रूट की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर तो मैझक lamp प्लेकश नहीं होता यहां पर आपको सभी अप्लिकेशन मिल जाएंगे और साथ दिसी के अंदर आप OnePlus का एक बेंडर मिल जाता जो की magic module है तो इसे हमें magic से ही फ्लेश करना पड़ेगा तो हम चलते हैं सबसे पहले अपने magic की तरप और आपको दिखाता हूं किस तरी के यहां पर प्लेश करना है यहाँ पे तो हम सबसे पहले चलेंगे अपने तो फिलाल मैं यहाँ भी भी मी जो है यूज कर रहा हूं तो यहाँ पर,"् AvE यूज़ तो सभी पर installation सेम रहेगा, module पर आगे, simply उसके storage पर जाना है, आपको module के, और यहाँ पर आजाना, अपने storage के अंदर, और यहाँ पर internal storage अपना कर लेना, और वहाँ पर आपने जहाँ भी file रखा है, उस folder में simply आपको जाना है, यहाँ पर, इस तरीके से, और सबसे पहले आपको flush कर लेना, यहाँ पर one plus magic जो कि हमारा module है, तो यहाँ पर हम इसे जो है, flush कर लिए, और यहाँ पर आप चाहो तो reboot भी कर सकते हो, फिलाल हमें दूफराग फ्लस करना है, इसलिए हम यहाँ पर वापीश चलते हैं, साथ में reboot कर लेंगे, तब हमें जो है, यहाँ पर magic जो कि हमारा vendor था, यहाँ पर, तीसे भी हमें जो है, यहाँ पर plus कर लेना, अब हमें जो है, यहाँ पर simply reboot कर लेना है, और यह जो है, हमारा यहाँ पर device reboot होगा, और उसके बाद आपका यहाँ पर सभी application आपके install करने पड़ेंगे, एक एक करेंगे, फिलाल यहाँ पर launcher हमारा देख सकते हो, यहाँ पर कुछी तरीके से आता है, option ता आप इस तरीके से select कर सकते हो, यहाँ पर अपने launcher को और always भी कर सकते हो, ताकि हमारा यह apps दिया गया है, तो apps के अंदर आपको जाना है, यहाँ पर जाना है manage apps के अंदर, और यहाँ पर थ्री डोट पर क्लिक करना, और यहाँ पर default apps आपको मिल जाएंगे, जहाँ पर हमारा launcher ऊपर दिया गया है, तो launcher भी default प्लाइब को सेट है तुमारा सिस्टम लोंचर है हम यह पर जो है वन प्लस लॉंचर को सलेक्ट कर देते हैं तो इस तरीके से यह हमारा यह जो हो चुका है और वहीं अगर आप कोई अधर डिवाईज जैसे यह यहां पर फिलाल एक डिवोटी ही सो कर जाता है अलनकी बागी पर चेंज करना पड़ता है अब हमें जो है अपने अप्लिकेशन को एक एक कर लिए हैं इंस्टोल करना पड़ेगा फिलाली से मैं skip कर देता हूँ, मैं देकर करके दिखाऊंगा, तो काफी लंब होगा, तो सब को install कर लें और आप देख सकतो, सभी पर blue tick के है, जो मैं install किया हूँ, तो इस तरीके से install हो जाएगा, और सभी application पर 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 आप से यहां पर use कर पाओगे, सभी application को, तो इस तरी oneplus के camera का video लेकर के आ जाओंगा, जो कि oneplus का mode camera हाला कि थोड़ा सा old है, latest वाला तभी काम करता नहीं, थोड़ा सा old है, लेकिन आपको वहाँ पर working मिल जाएगा, तो अगर आप चाहोगे, तो वीडियो में comment करके बता दिना, बाकि यही था process जो कि आपको इस तरीके से करना, और किसी भी device पर, किसी भी ROM पर आप यही इस तरीके से कर पाऊगे, बस ज़रूरत पड़ेगी आपको root की, तो आप जो है root कर लेना, उसके बाद आप हाँ पे plus कर पाऊगे, any ROM, any device, तो आराम से आप आप कर पाऊगे पाता, यही आज की वीडियो में था, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, तो वीडियो को लाइक कर दीजे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, और बैल आइकन को प्रेस करके all पर कर दीजे, ताकि जब भी मैं कली वीडियो अप्लोड करू, आप सभी को notification मिल जाकर आपको कुछ पूछना है, तो उसके लिए आप comment कर स सब्सक्राइब कर सकते हैं, आज की वीडियों बस नहीं, थैंक्स फॉर वाचिंग,